लेट्स सी कौन पहले सॉल्व करता है। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन मैं एक बार अच्छे से रीड कर रहा हूँ। जो इसका चौथा, and I have given options also this time, ठीक है, okay, I have given you options also this time. तो मैंने ऑप्शंस भी आप लोगों को दिए हैं और इसका जो डी ऑप्शन है दिस इज 19/21, ठीक है, दैट आई हैव रिटन। तो मैं क्वेश्चन एक बार आप लोगों के सामने रीड कर लेता हूँ। The train fare and bus fare between two stations is in the ratio three to four. If the train fare is increases by 20% and bus fare by 30%, then what is the ratio between revised train fare and revised bus fare? फटाफट, fast. Now the train fare and the bus fare, ठीक है, train fare, see ratio का concept है थोड़ा सा, ठीक है। तो ट्रेन का फेयर कितना दिया है? ट्रेन का फेयर इज टू बस का फेयर मुझे दिया है थ्री इज टू फोर, ओके। तो मैं अच्छे से करके बताऊंगा। What you will take, you will take let common multiple be x, let common multiple be x. जैसे आप x लोगे तो ट्रेन का फेयर, ट्रेन का fare will be how much, three x, और बस का fare will be how much, four x, ठीक है। अब आप कंडीशन लगाओ, if train fare increases by 20%, अगर ट्रेन का फेयर 20% बढ़ गया तो जो रिवाइज्ड फेयर होगा, रिवाइज्ड, जो रिवाइज्ड ट्रेन का फेयर होगा, ओके, एफ ए आर ई, वो कितना होगा? थ्री एक्स पहले है, थ्री एक्स पहले है, 20% बढ़ रहा है तो into one twenty upon hundred, very simple, okay. चलो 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 चलो, ठीक है ठीक है ठीक है। तो रिवाइज train fare तो कितना आ गया, इतना आ गया, ठीक है, 20%, और bus fare को 30% बढ़ाना, तो रिवाइज्ड बस 130 अपॉन हंड्रेड, 130 क्यों? क्योंकि 30% है ना, ओके, 30% है। अगर किसी student को ये सारी चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं तो उसके लिए, अ, बेसिक क्लासेस देखना बहुत ज़रूरी है, और बेसिक क्लासेस के लिए आप you do avail our courses which are given in Defence Officers Academies app. हमारे ऐप में जो courses दिए हैं RIMC, RMS, SAINIK SCHOOL के, उसको as soon as possible avail कराएं ताकि bus fare और bus fare का रेशियो निकालना है। That's it, simple, so simple. Ratio निकालना है, इन दोनों को डिवाइड करना है, ठीक है। तो रेशियो यहीं पर निकाल लेता हूं मैं, ओके, इस तरीके से, इस तरीके से रेशियो निकालना है, डिवाइड कर रहा हूं। तो this will be three x into one twenty upon hundred into, into कर दूंगा तो हंड्रेड विल कम ऊपर and four x into one thirty, बस हंड्रेड से हंड्रेड विल गेट कैंसिल। ओके, और उसके अलावा एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, एक जीरो से एक जीरो कट गया, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, थ्री थ्री ज़ा नाइन, और नीचे बचा सिर्फ थर्टीन, तो nine by thirteen is the right answer, ठीक है।